Hello guys, welcome to Aadharshila Academy. Aadharshila Academy में आप सबका स्वागत है। जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे CBSE class 7 के maths का CHAPTER 1 INTEGERS, जिसमें हम डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 8। तो चलिए जल्दी से देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 8 है वेरीफाई ए माइनस ब्रैकेट के अंदर minus B equal to A plus B for the following values of A and B. इस क्वेश्चन में हमें प्रूव करना है कि ए माइनस माइनस बी जो है वो बराबर है, इक्वल है ए प्लस बी के, जहाँ पर ए और बी की वैल्यूज़ हमें रखनी है। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे, जैसे हमारा राइट हैंड रहता है और लेफ्ट हैंड रहता है, वैसे ही इक्वल टू का भी राइट हैंड रहता है और लेफ्ट हैंड रहता है। तो इसको हम बोलते हैं, जो उसका लेफ्ट हैंड रहेगा उसको हम बोलेंगे एल एच एस और जो उसका राइट हैंड रहेगा उसको हम बोलेंगे आर एच एस। इसका फुल फॉर्म होगा राइट हैंड साइड और एल एच एस का फुल फॉर्म होगा लेफ्ट हैंड साइड। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 8 का फर्स्ट पार्ट देखते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट है, इसमें हमें दिया है ए इक्वल टू 21 और बी इक्वल टू 18। तो सबसे पहले हमें जो प्रूफ करना है वो हम लिख लेते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे ए माइनस ब्रैकेट के अंदर minus B equal to A plus B. अब यहाँ दोनों साइड हमें ए की वैल्यू रखनी है जो दी है 21 और बी की वैल्यू रखनी है जो दी है 18। तो चलिए जल्दी से यहाँ पर ए और बी की वैल्यूज़ रखते हैं। तो यहाँ हमने ए की वैल्यू रख ली 21 माइनस, फिर बी की वैल्यू रख ली minus eighteen equal to twenty one plus eighteen. तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ब्रैकेट ओपन करना है। तो ब्रैकेट ओपन कैसे होगा, जब हम दोनों साइन को आपस में इंटू करेंगे। तो यहाँ होगा सबसे पहले माइनस इंटू माइनस, जो क्या बन जाएगा प्लस। तो यहाँ पर हमने माइनस इंटू माइनस लिख लिया प्लस। अब बाकी सब सारी चीज़ें हम सेम टू सेम वैसे ही लिख देंगे। तो यहाँ हम लिखेंगे 21 प्लस 18 इक्वल टू 21 प्लस 18। अब जब हम दोनों साइड को प्लस करेंगे आपस में, यहाँ पर 21 प्लस 18 इक्वल टू 21 प्लस 18, तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा 39 इक्वल टू 39। और यहाँ हमारा प्रूफ हो गया L H S equal to R H S, और यही होगा हमारा आंसर। चलिए अब इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। इसके सेकंड पार्ट में ए की वैल्यू 118 है और बी की वैल्यू 125 है। तो जो प्रूफ करना है वो हम लिखेंगे सबसे पहले। तो यहाँ हम लिखेंगे ए माइनस ब्रैकेट के अंदर minus B equal to A plus B.
अब यहाँ पर ए के जगह ए की वैल्यू और बी के जगह बी की वैल्यू लिखेंगे, दोनों साइड हम वैसे ही करेंगे। तो यहाँ हम ए के जगह 118 लिखेंगे, फिर माइनस, फिर ब्रैकेट के अंदर minus one twenty five equal to one hundred eighteen plus one hundred twenty five. अब यहाँ भी सबसे पहले हमें ब्रैकेट ओपन करना है, तो ब्रैकेट ओपन कैसे होगा, जब दोनों साइन आपस में इंटू होंगे तो माइनस इंटू माइनस क्या होगा, प्लस, और बाकी सारी चीज़ें वैसे ही हम लिखेंगे। तो यहाँ लिखेंगे 118 plus 125 equal to 118 plus 25। तो चलिए अब यहाँ पर प्लस कर देते हैं। तो जब हम प्लस करेंगे तो हमें मिलेगा इस साइड 243 इक्वल टू इस साइड भी 243, और यहाँ भी हमारा क्या हो गया, L H S equal to R H S. यही तो हमें प्रूफ करना था और यही होगा हमारा आंसर। चलिए अब इसका थर्ड पार्ट देखते हैं। तो यहाँ पे हमें प्रूफ करना है L H S equal to R H S, और यह है थर्ड पार्ट जहाँ पर a equal to seventy five है और b equal to eighty four है। तो जो प्रूफ करना है वो लिखेंगे हम, यहाँ लिखेंगे a minus minus b equal to a plus b. यहाँ पर a और b की वैल्यूज़ रख देते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे 75 माइनस ब्रैकेट के अंदर minus eighty four equal to seventy five plus eighty four. अब यहाँ ब्रैकेट ओपन करना है तो सबसे पहले माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, बाकी सब हम सेम लिखेंगे 75 plus eighty four equal to seventy five plus eighty four. अब हम इनको प्लस कर देंगे आपस में तो हमें मिलेगा 159 इक्वल टू 159। यहाँ भी हमारा L H S equal to R H S proof हो गया और यही होगा हमारा आंसर। अब देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में a equal to twenty eight है और b equal to eleven है। तो यहाँ पे जो प्रूफ करना है वो सबसे पहले हम लिखेंगे। तो यहाँ हमने लिखेंगे a minus ब्रैकेट के अंदर minus b equal to a plus b. यहाँ पर a के जगह a की वैल्यू रखेंगे और b के जगह b की वैल्यू। सेम वैसे ही इस साइड भी करेंगे, a के जगह a की वैल्यू और b के जगह b की वैल्यू। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 28 माइनस ब्रैकेट के अंदर minus eleven equal to twenty eight plus eleven. अब ये ब्रैकेट ओपन होगा तो इसके लिए सबसे पहले माइनस इंटू माइनस प्लस होगा और बाकी सब चीज़ें वैसी की वैसे ही हम लिख देंगे। तो यहाँ हम लिखेंगे 28 plus eleven equal to twenty eight plus eleven और जब हम इनको प्लस करेंगे तो हमें मिलेगा 39 इक्वल टू 39। यहाँ हमने L H S equal to R H S proof कर दिया और यही होगा हमारा आंसर। तो आज का सेशन बहुत इजी था और बहुत इंटरेस्टिंग भी था। अगर आपको कोई डाउट हो इस सेशन में तो कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपको और अच्छे से और बेटर वे में समझाऊंगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही। अब हम अपने नेक्स्ट सेशन में इसके आगे का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो है क्वेश्चन नंबर 9। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में।